मॉनिंग क्लास कैसे हैं आप लोग बेटा हमने अपनी पिछली वीडियो में सस्टे पार्थ है सदाचार चटा पार्थ सदाचार पड़ा था जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि मनुष्य को अपने जीवन में सभी के साथ बहुत ही अच्छा वेवार करना चाहिए सब के साथ प्रेम से बोलना चाहिए बड़ों का सेवा करनी चाहिए बड़ों के आग्या का पालन करना चाहिए कभी भी किसी के साथ अपने यह नहीं बोलने चाहिए मनुष्य को हमा अपरे जीवन में सदाचार अच्छे आचरन करने चाहिए सभी के साथ वह अच्छे से वेवार करना चाहिए सब के साथ मीठा बोलना चाहिए प्रिय बोलना चाहिए कुछ भी ऐसा नहीं बोलना चाहिए कि जो किसी को पुरा लगे और हमेशे अपने सचे मित्र के साथ बहुत अच्छे से रहना चाहिए किसी किसा जगडा नहीं करना चाहिए तो आज हम इस पार्ट का अभ्यास कारे करेंगे अभी हमने चलिए इस पार्ट के हम शब्दार पढ़ते हैं रिपूर शत्रू उद्धमे परिश्रम शरीरस्थे शरीर में इस्तित अवसीदती दुखी होता है शवह आने वाला कल कुर्वित करना चाहिए पूरवायन दोपैर से पहले अपराहिकं दोपैर के बाद करने योग्य कारे अनरतम जूल सनातने सदा से चला आ रहा हो स्याते हो अधार्यम उदार्ता रिजुता सरल्ता म्रदूता कोमल्ता कौटेलियम पुटिल्ता तेड़ा पन सेवेट सेवा करनी चाहिए, परीवजित बचना चाहिए, वाचा वाणी से आप इसका अभ्यासकार्य करते हैं प्रेशन नंबर 1 उप्युक कथाना समक्षम आम आपन समक्षम ना इति लिखे सही कथन के शामने आम और गलत कथन के सामने ना लिखे तो सबसे पहला जो हमारा वाक्य है वह प्राता काले इस्वरम इस्मर्ते सुभा हमें इश्वर का नाम लेना चाहिए लेना चाहिए नहीं सही लेना चाहिए तो उसका आम दूसरा शब्द है अनार्तम बुर्यतम क्या हमें जूट बोलना चाहिए नहीं, हमें जूप नहीं बोलना चाहिए इसके लिए हम लिखेंगे, ना तीसरा है, मन सा स्रेष्ट जना सेवते मन से स्रेष्ट बड़े लोगों की सेवा करनी चाहिए येस, आम मित्रेन कला करतुमा जना सुखी भौते मित्र के साथ जगडा करके व्यक्ति सुखी रटा है सही है ये गलत? गलत ना मित्र के साथ जगडा करके, आध मनुश्य सुखी नहीं रहता है श्वय कार्यम अद कुर्विता कल करने वाला कार्ये हमें, आज कर लेना चाहिए सही प्रिशन नमबर तीन एक पदेन उत्रफ मतलब एक पद में होता है दीजिए One word answer पहला question हमारा का नाप पर्तिक्षते कौन किसी की परिक्षा नहीं करता है करती है या करता है कौन है जो किसी चीज के भी पर्तिक्षा नहीं करती है आंसर है मृत्यू मृत्यू कभी भी किसी का नहीं करती है सत्यता कदा विवार स्याते हमें कैसा विवार करना चाहिए सबके साथ कैसा बोलना चाहिए सबके साथ मृदुता मीठा मीठा की बुर्यतम कैसा क्या बोलना चाहिए कैसा बोलना चाहिए प्रिये सत्यम प्रिये सत्यम बोलना चाहिए प्रिये सत्यम नहीं बोलना चाहिए प्रिये सत्यम हमेशा मैं कैसा बोलना चाहिए प्रिये सत्यम बोलना चाहिए केन सहे कलाम कृत्वा नरा सुखी न भोते किसके साथ जगडा करके मनुश्य कभी सुखी नहीं रहता किसके साथ अभी मैंने आपको बताया था ना मित्रेन मित्र के साथ जगडा करके मनुश्य कभी भी सुखी नहीं रहता next question है का महारिपू असमाकम शरीयत इस्टिती हमारे शरी का सबसे बड़ा शत्रू कौन है कौन है हमारे सरी का सबसे बड़ा शत्रू कोई बताएगा येस आलस्य है आलस्य हमारे सरी का सबसे बड़ा शत्रू होता है चलिए एक बापुना इन प्रशनों को पड़ते हैं का ना पर्तिक्षते कौन किसी की भी पर्तिक्षा नहीं करती का की यहाँ मृत्यू सत्यता कदम व्यवारे स्याते सत्यते साथ हमें कैसा व्यवार करना चाहिए मृत्यूता की बुरियतम क्या आप बोलना चाहिए प्रिय सत्य केन से है कलाम, कृत्वा, नरा, सुखी, ना भवेत किसकी साथ जगड़ा करके मनुष्य सुखी नहीं रहता मित्रें का महारुपू, अस्माकम, शरीरे तिस्टते हमारे शरीर में सबसे बड़ा हमारा शत्रू क्या है आलस से प्रिशन नमबर चार, रेखांकित पदानी आदित्य प्रशन निर्मान करूते रेखांकित के गए पदों से प्रशनों का निर्मान करें जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कैसे हमें प्रशनों का निर्मान करना है पहला है मिर्ट्यू ना पर्तिक्ष्टे तो मिर्ट्यू की जगा हम क्या इस्तमाल करेंगे का प्रशन बनाएंगे ना तो यह हो जाएगा का ना पर्तिक्ष्टे कलाम करित्वा नरा दुखी भवती कलाम की जगा किम किम क्रित्वा नरह दुखी भवती पित्रम कर्मना सेवेद उसकी जगा जाएगा काम कम कर्मना सेवेद वेवारे मृदुता श्रियत्सी उसमें आ जाएगा का वेवारे का श्रियत्सी सर्वदा वेवारे रिजुता विधेया सर्वदा की जगा कदा कदा वेवारे रिजुता विधेया नेक्स गोंशन है प्रशन मध्य तरीनी किरिया पदानी संति तानी प्रीज जय सार्था वाक्यानी दिये हुएए इनके द्वारा आपको वाक्य बनाने हैं तो चलिए हम वाक्या बनाते हैं पहला वाक्या हम बनाएंगे जो वो है अनत्रम प्रिये चाना बूरियात ठीक है, दूसरा बनाते हैं हम मनसा, मात्रम, पित्रम, चा, सेवेत उसके बाद नेक्स्ट है सत्यम, प्रियम, चा, बूरियात उसके बाद नेक्स्ट है वाचा, गुरू, सेवेत उसके बाद नेक्स्ट है सत्यम, अप्रियम, चाना बूरियात उसके बाद नेक्स्ट है वहवारे, कदाचित कोटिल्य, ना, स्यात उसके बाद नेक्स्ट है स्रिस्ट, जनम, कर्मणा, सेवेत उसके बाद नेक्स्ट है वहवारे, सर्वुदा, अधर्य, स्यात उसके बाद नेक्स्ट कोश्चन है मंजुशाथ अव्यब पदानी, चितवा रिक्तिस्थान पूरेत agreement दिये गए अव्यब पदों से रिक्तिस्थानों की पूर्थी करें तो पहला है आए हमारा भक्त है, डैश, इस्वरम, स्मृति तो भक्त है, सदा भक्त है सदा, इस्वरम, इस्मृति दूसरा है असत्यम डैस वक्तवयम उसमें क्या आएगा असत्यम ना असत्यम ना वक्तवयम नेक्स्ट है प्रियम डैस सत्यम वदेत प्रियम तथा उसके बाद नेक्स्ट है लता मेधा डैश विद्यालेम गच्छते लता मेधा चा चा का मतलब होता है और उसके बाद नेक्स्ट है डैश कुशली भवान तो उसमें आ जाएगा अपी अपी कुशली भवान उसके बाद नेक्स्ट है महत्मा गांदी डैश अहिसम ना अत जैते उसमें आएगा कदाचन महत्मा गांदी कदाचन अहिसम ना अत जैते उसके बाद प्रशन नंबर साथ है चित्र द्रस्टवा मंजुसात पदानी चाप्रिक्त वाक्यानी रचेते चित्र को देखकर दिये गए शब्दों के द्वारा वाक्यों का निर्मान करें ठीक है तो चित्रवर्णन इसे हम कहेंगे चित्रवर्णन तो पहला है कक्षायाम सिख्षके श्याम पट्टे प्रशनम लिखती ठीक है दूसरा शब्द है फिर छात्रा पुस्ति कायाम उत्राणी लिखन्ती उसके बाद है नेक्स्ट ते श्याम पट्टे उत्राणी ना लिखन्ती उसके बाद है सब्टि कायाम प्रशनम ना लिखती बच्चो आशाया आप लोगों को इपाट बली बाती समझ में आ गया होगा यह कार्य आपको अपनी उत्तर पुस्तिका में बहाते साफ और सुन्दर अक्षों में करना है अपना काम प्रॉपर वे में करें सही तरीके में करें और एक बात का ध्रान रखें कि जब आपके उत्तर पुस्तिका यहां पर जहांच के लिए चैकिंग के लिए आएंगी तो उस बीच में आपको यह कार्य पिन पेज में करना है और बाद में अपनी उत्तर पुस्तिका में इसे चिपका दे रहा है जूम गूगल मीट अटेंड कीजिए अपना काम टाइंग पर सम्मिट कीजिए जमा कीजिए और काम कारे बहुत सही तरीके से करें और सही धंग से करें ठीके